हेई गाईज, वेलकम टू डियार्लोजी क्या आप जानते हैं, दुनिया में 50% से भी ज्यादा लोग अपनी मेडिसिन्स टाइम पे नहीं लेते या तो वो अपनी मेडिसिन्स लेना बिल्कुल ही मिस कर देते हैं इससे वो जल्दी से ठीक ही नहीं हो पाते कहीं आप तो उनमें से एक नहीं डियार्लोजी एप में है आपकी इस प्रॉब्लम का इजी सल्यूशन ताकि आप अपनी कोई भी मेडिसिन्स भी ना करें और टाइम ली लेना भी ना भूले तो चलिए जानते हैं डियार्लोजी मेडिसिन डिमाइंडर को कैसे यूज़ कर सकते हैं सबसे पहले डियार्लोजी एप की होम स्क्रीन से मेडिसिन डिमाइंडर पर टैप करें टाइम लाइन पेज़ पर प्लस बटन पर क्लिक करके अपनी Medicine शिलेक्ट या फिर एड़ कर दीचे For example, हमारी Medicine है Paraceta Mode जो कि यह हमारे प्रीबेज डेटा में नहीं है इसलिए हम एसे एड़ कर देंगे Medicine की image भी यहां से एड़ कर सकते है अभी सबसे पहले हमें medicine लेने का timing, frequency या फिर time interval के हिसाब से select करना है For example, हम यहाँ पे 3 times a day select करेंगे इसके बाद edit icon से timing, dose और instruction अपने हिसाब से set करेंगे For example, हमें सुबा 7 बजे एक tablet लेने है before food बाद में right icon पे जाके save कर लीजे अब आप देख सकते हैं कि बाकी tablets के timing में भी dose और instruction automatically send set हो जाते है इसी तरह अगर आप चाहें तो tablet का timing, dose और instruction change भी कर सकते है अब हमें medicine का schedule set करना है यानि कि medicine को every day लेना है, कुछ specific days को ही लेना है या फिर कुछ days के interval में लेना है अभी इस medicine को जिस दिन से लेना शुरू किया हो वो enter करना है medicine duration में कितने duration तक medicine लेनी हो वो set करना है For example, यहाँ पर हमें tablet continue नहीं बल्कि सिर्फ 7 दिन तक ही लेनी है अभी हमें यहाँ पर एक special feature दिया गया है, refill Refill यानि कि आपको कब इस medicine को फिर से खड़िदना है Refilling से हम date और time के हिसाब से अपनी medicine का remaining time का reminder set कर सकते है For example, हमें यह tablet 7 दिन तक हर रोज 3 बार लेनी है और इसका refill reminder हमें 4 time remain रहने पर चाहिए तो हमें से त्याहाँ पे 4 enter करना है ताकि हमें अपनी tablet खत्म होने के एक दिन पहले reminder मिल जाए अगर आप चाहे तो अपने हिसाब से भी date और time set कर सकते है अभी इस detail को हम save कर लेंगे अपसे हमें ये medicine timeline page पर detail के साथ मिलेगी timeline पे हम next 3 दिन तक कौन-कौन से दवाया कब लेनी है वो देख सकते है यहाँ से हमें tablet को ना ले पाने पर skip और ले लेने पर tag करके time note करना है चाहे तो किसी भी medicine को reschedule भी कर सकते है जो medicine हमने skip की हुई है वो mist page पर add हो जाएगी आप बात में वो tablet ले लेते है या फिर इस record को delete करना चाहते है तो उसे यहाँ से कर सकते है आपने past में जो भी dose लिये हुए है वो past page पर होंगे यहाँ पर हम अपनी किसी भी medicine के detail को plus button से add भी कर सकते है लास्ट में दिये गए refill page में हमारी medicine की refill dose की detail दी गई है यहाँ से भी हम किसी भी dose की detail edit या delete कर सकते है उपर right side हमें setting का option दिया गया है channel setting में जाके default timing, snooze duration या ring tone अपने हिसाब से set कर सकते है अभी जब हमें medicine का reminder दिल रहा हो तभी हम medicine को take, later या skip कर सकते है तो देखा दोस्तों अब से आपको अपने और अपने love one के लिए regularly medicine याद रखने की जंजट नहीं करनी पड़ेगी क्योंकि अब से ये DRlogy app करेगा तो चलड़ी से DRlogy app इंस्टोल करें और इसके और भी advanced feature जैसे की health tracker, fitness, fit flow, medical records, health calculators, medical dictionary और abbreviation का लाव ले साथी में पाईए अपने लिए most appropriate doctors और clinic की सभी जानकारी अपने mobile पे इस वीडियो को अपने friends और family से share करें और अपने views हमें comment करके ज़रूर बताएं और भी health related और feature videos के लिए DRlogy चैनल को subscribe ज़रूर करें Stay healthy, stay fit Thank you for watching